वेल, मेरे प्यारे बालकों, आप जानते हैं कि हर साल जो एनटीए फ्री में मार्क्स आप लोगों को देता है, इस साल भी कुछ ऐसा कांड हो चुका है। अब आप बोलेंगे सर कांड क्या हो गया इसमें? तो क्या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों में आपको Bonus Marks मिल रही है? तो मैं बोलूँगा तो हाँ, तीनों में मिलनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है सिर्फ आपको फिजिक्स में बोनस नंबर दिया जाएगा। केमिस्ट्री और बायोलॉजी, केमिस्ट्री ट्रिकी था, खुद ही टीचर्स कंफ्यूज थे, बच्चे कंफ्यूज थे, करना क्या है। तो भाई केमिस्ट्री में तो कोई Bonus Marks एक्सपेक्ट मत करना, बायोलॉजी वाज वेरी सिंपल। हाँ, फिजिक्स में Bonus Marks आपको दिया जा सकता है, लेकिन एक क्राइटेरिया होता है कि भाई Bonus Marks किसके बेसिस पे डिसाइड हुआ होगा। तो दो केसेस एनटीए ने बताया है कि दो और एक तीसरा केस है जिसमें एनटीए अपने आप को जिम्मेदार ठहराता है। पहला केस ये कहता है कि अगर समझो कि दो ऑप्शंस करेक्ट हैं, ऑप्शन ए सी या बी और डी, अगर दो ऑप्शंस करेक्ट हैं तो Bonus Marks उसी बच्चे को दिया जाएगा जिसने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया रहेगा। मतलब समझो अगर ए और सी करेक्ट है, जिस बच्चे ने ए और सी, अगर ए पर टिक किया होगा तो उसको बोनस नंबर मिल जाएगा, या सी पर टिक किया होगा तो बोनस नंबर मिल जाएगा। लेकिन जिस बच्चे ने अटेम्प्ट ही नहीं किया है और अगर वो एक्सपेक्ट करेंगे बोनस नंबर तो नहीं मिलने वाला। अगर तुम क्लेम भी करोगे तो पैसा वेस्ट होगा, मत करना वो चीज, ठीक है। आइए सेकंड केस क्या है कि अगर समझो कि अगर कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, ए बी सी डी कोई भी करेक्ट नहीं है, तो सारे बच्चों को फ्री में नंबर मिल जाएगा, जो कि इस साल आप लोग को सेकंड केस में नंबर मिलने वाला है फिजिक्स में। तो जिसका नेगेटिव मार्क्स आ रहा है ना, तुम तो खुश हो जाओ, है ना, तुम्हारे चार तो ऐसे कम हो गए इधर। देखिए तो फिजिक्स में एक सवाल आया था जिसका आंसर जो है ना मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा, I am a biology educator, ठीक है, सात आठ साल हो गए छोड़े फिजिक्स, तो बट इसका आंसर जो है वो root three by point root five बन रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी रूट दिया नहीं है, मतलब क्या ए बी सी डी कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं बन रहा है, तो सारे के सारे बच्चों को यहाँ पे बोनस नंबर मिलेगा, ठीक है। ये पहली बात हो गई जी। और इसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको इतना तो पता, पता ही होगा कि अगर आपने करेक्ट अटेम्प्ट किया होगा तो प्लस फोर, अगर गलत हुआ रहेगा तो माइनस वन। तो ये भी एक आपका रूल इस बार फॉलो होने वाला है। थर्ड रूल क्या है ना कि समझिए कि अगर एनटीए को लग रहा है कि क्वेश्चन है ना गलत है, अगर एनटीए को लग रहा है कि क्वेश्चन गलत है तो एनटीए इस क्वेश्चन को काउंट ही नहीं करेगा और आपके नंबर उसी, उसी समय कम हो जाएँगे। मेरी बात आप समझ रहे हैं? तो उस समय क्वेश्चन को काउंट नहीं किया जाएगा। लेकिन इस केस में ना आपका सेकंड ऑप्शन है, बिकॉज कोई भी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट नहीं है, क्वेश्चन राइट पूछा गया है जी। तो ये एक आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। सेकंड और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि आप में से मैक्सिमम जो बच्चे हैं वो ये सोच रहे हैं कि सर हमारे नंबर अब कम बन रहे हैं, हमें क्या करना चाहिए। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि सीधा ड्रॉप ले लो, लेकिन ड्रॉप लेने का भी ना एक प्रोसेस होता है जी। अब वो ड्रॉप लेने के प्रोसेस के बारे में भी हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं, बिकॉज अगर आपने इतना वीडियो देख लिया है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपने पहला और दूसरा अगर अटेम्प्ट दिया होगा, फर्स्ट और सेकंड अगर अभी आपने अटेम्प्ट दिया होगा, फर्स्ट या सेकंड, तो आप लोग फुल ड्रॉप मत लीजिएगा। मतलब सेकंड के बाद तो आप लोग फुल ड्रॉप बिल्कुल मत लीजिएगा, पार्शियल ड्रॉप लीजिएगा। सारे बच्चों से मैं यही विनती करता हूँ। इसके एक एग्जाम्पल मैं देता, देना चाहता हूँ कि 2021 में एक हमारा स्टूडेंट था तेजस्वा करके, तो उसका वो थर्ड अटेम्प्ट था और उसको अराउंड 452 नंबर आए। अब वो फोर्थ अटेम्प्ट के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं था बिकॉज वो एग्जॉस्ट हो चुका था, फैमिली प्रेशर, सोसाइटी प्रेशर। तो मैंने उसको बोला कि भाई तू बी एम एस ले ले, and you took the B M S.
और वो फर्स्ट ईयर में बीएमएस के साथ साथ अपनी नीट की तैयारी की और 2022 में ही स्कोर्ड 612 नंबर 612 मार्क्स एंड अब करंटली वो एमबीबीएस कर रहा है। तो अगर आपका सेकंड या थर्ड ड्रॉप था तो मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा कि आप लोग सीधा का सीधा फुल ड्रॉप लीजिए। अभी क्या होता है ना कि आप लोग बड़ी बड़ी कोचिंग को ज्वाइन कर लेंगे, आ, कोटा चले जाएंगे, कुछ बच्चे कुछ ऑफलाइन ज्वाइन कर लेंगे, और फिर क्या होता है ना वहाँ पे रैंकर और बैंकर का एक सिस्टम बन जाता है। जो रैंकर बच्चे एक महीने में समझ जाता है कि भाई ये रैंक निकालने वाले हैं, और कुछ बच्चे बैंकर है वो सिर्फ टाइम पास करते हैं वहाँ पे जाके। तो मैं आपको यही बोलूंगा, अगर आपका सेकंड और थर्ड ड्रॉप है, अगर आपके नंबर 300 के 400 आ रहे हैं, अब चुपचाप बीएमएस और बीएचएमएस में एडमिशन ले लो और नीट की प्रिपरेशन करो। आप कोई भी ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, आज ऑप्शंस बहुत सारी हैं। फर्स्ट ईयर में जो जो कॉलेजेस होती हैं वो सुबह 9 से लेकर 5 बजे तक ही होती है, 5 के बाद तो भाई पूरी रात खाली है। तो आप लोग अपने रिकॉर्डिंग देख के अपने सिलेबस, क्योंकि मेहनत एक्स्ट्रा करना पड़ेगा अपने को, ये एक आप लोग कीजिए। और ये रहा आपके पास बोनस नंबर वाला सिस्टम। और भी कुछ जैसे कि नीट 24 में क्या सिलेबस चेंज होगा या नहीं होगा, एक डेडिकेटेड वीडियोज आएंगे। और साथ साथ में हम लोग प्रैक्टिस सेशन फिर से शुरू करने वाले हैं और इस बार प्रैक्टिस सेशन बहुत धमाकेदार होगा। और अब इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे बड़ी बात यह है ना कि इस चैनल पर फ्री में इस साल वन ऑफ द इंडिया के टॉप एडुकेटर्स आपको पढ़ाएंगे, एनसीईआरटी वर्ड बाय वर्ड और एनसीईआरटी बेस्ड आपको प्रैक्टिस भी करवाएंगे। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको अगले वीडियोज में, अभी के लिए बस उतना ही। थैंक यू, जय हिंद।